ज़्यादा बहस अक्सर रिश्तों को ख़राब कर देती है, इसलिए कभी-कभी खामोशी भी बेहतरीन होती है। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल सितंबर 2024 के इस विशेष एपिसोड में। ये एपिसोड मकर राशि के लिए है और ये राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेक्टर पर विश्लेषण करते हैं, इस बार भी वैसा ही करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूं आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक इनकम, गेन, प्रॉफिट का प्रश्न है, राशि से इलेवेंथ हाउस से लाभ भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। लाभ भाव के स्वामी मंगल हैं, जो राशि से सिक्स्थ हाउस में है, रोग भाव में है। मंगल को, राहु को, शनि को, जो भी पापी ग्रह हैं उन्हें सिक्स्थ हाउस में शुभ फल देने वाला माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में ठीक आप ये बोल सकते हैं कि सुख भाव का अधिपति और लाभ भाव का अधिपति दोनों ही मंगल हैं। मंगल की भाग्य भाव पे दृष्टि भी है। ऐसी स्थिति में मंगल का सहयोग, मंगल का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। सबसे पहले वो लोग जो जॉब में हैं वे एनर्जेटिक बने रहेंगे, उनके दिमाग का या बुद्धि से काम लेने का यहाँ पर अवसर मिलेगा। फाइनेंशियली सपोर्ट उनको मिलने के योग हैं या आपको कोई न कोई रिसोर्स से फ़ायदा हो सकता है। तो इनकम के मामले में हमेशा एक सोर्स पे भरोसा नहीं करें, एक दूसरा सोर्स भी डेवलप करके रखना चाहिए। शनि की साढ़े का लास्ट फेस आपको चल रहा है और शनि की दृष्टि भी लाभ भाव पर है। ऐसी स्थिति में जो लोग मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में सर्विस करते हैं उन लोगों के लिए भी यहाँ पर कुछ न कुछ फ़ायदेमंद स्थिति है। या तो आपको शिफ्ट मिल सकती है, आपको जॉब वर्क मिल सकता है, ओवर टाइम मिल सकता है, उस ढंग से भी आपकी इनकम बढ़ सकती है और जो ड्यूज़ है, बकाया है, वो मिलने के योग इस समय आपको मिल सकते हैं। आप में से वे लोग जो प्रोफेशनल्स हैं वो प्रोफेशनल्स इंजीनियर हो सकते हैं, फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स हो सकते हैं, आईटी प्रोफेशनल्स हो सकते हैं या इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित प्रोफेशनल्स हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, या वे लोग जो फोर्स में काम करते हैं, डिफेंस में काम काज करते हैं या स्पोर्ट्स पर्सन है, उन लोगों की बात करें तो भी स्थितियां यहाँ पर बेहतरीन है। आप जो एफर्ट आप करोगे उस एफर्ट में आपका जो जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट है वो आपको मिलेगा, अनएक्सपेक्टेड गेन की स्थिति आएगी या आप अपने जो भी एफर्ट है उससे संतुष्ट होंगे, उसका लाभ, उसका एप्रिसिएशन जो भी आपको चाहिए उससे बेहतरीन आपको मिलेगा। जो लोग बिजनेस पर्सनस हैं या उनकी बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो लोग बिजनेस कर रहे हैं, चाहे जॉब कर रहे हैं, प्रोफेशनल्स हैं या बिजनेस पर्सनस हैं, आपके लिए स्थितियां बहुत बेटर है। Land and building, building material, construction, hotel restaurant से संबंधित कामकाज करने वाले, माइनिंग और हर्बल से संबंधित कामकाज करने वाले भी यहाँ पर संतुष्ट होंगे।
मेटल, मेडिसिन और केमिकल या पेट्रोलियम प्रोडक्ट से संबंधित कामकाज करने वाले लोग यहाँ पर चाहें तो कुछ और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट करने हैं वो आप कर सकते हैं, क्योंकि शनि की साढ़े लास्ट स्टेज पे है। 29 मार्च 2025 को शनि की साढ़े का एंड हो जाएगा और आपकी लाइफ के अंदर बहुत तेज़ी से इम्प्रूवमेंट या प्रोग्रेस की स्थिति बन जाएगी, अनएक्सपेक्टेड गेन की स्थिति बनेगी, सबसे ज़्यादा स्पीड से गेन होगा और जो आपने सपने देखे हैं वो सपने पूरे होने वाले हैं। जो भी डैमेज है वो डैमेज या ये बोल सकते हैं जो भी आपने सेक्रीफाइस किया है उसका कंपनसेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। 2025, 2026, 27 फरवरी 2028 तक सबसे ज़्यादा प्रोग्रेस होने वाली है। वे लोग जो एनी टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट से संबंध रखते हैं या स्क्रैप का काम करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां बहुत बेहतरीन बन रही है। गेन भी होगा, संतुष्टि भी मिलेगी। बैंकिंग सेक्टर में कामकाज करने वाले, फाइनेंस और फाइनेंशियल ब्रोकरेज या गिरवी से संबंधित कामकाज करने वाले लोग भी यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से कामकाज करेंगे। जो जॉब कर रहे हैं वे सोचेंगे कि हमको अपना कामकाज करना चाहिए, तो उस और भी आपको सोचना चाहिए। ज़िंदगी भर कोई व्यक्ति सिर्फ नौकरी ही करता रहे वो ज़रूरी नहीं है। जब आप सीख जाएं, जब आप एक्सपर्ट बन जाएं, तो आपको उसी चीज़ को हुनर मान लेना चाहिए, हुनर बना देना चाहिए अपनी कमाई के लिए। बेकरी, कन्फेक्शनरी या राजनीति क्षेत्र, एजुकेशन सेक्टर से संबंधित लोग भी यहाँ पर संतुष्ट होंगे। बेहतरीन जो स्पीड है वो उनको मिलेगी। और साथ ही साथ वे लोग जो आईटी सेक्टर में हैं, साथ ही साथ टेम्बेको इंडस्ट्री या लिकर इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं, सॉफ्टवेयर से संबंधित कामकाज करने वाले लोग हैं, एमएनसी में कामकाज करते हैं या इंपोर्ट एक्सपोर्ट सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर बेहतरीन जो अपॉर्चुनिटी है वो मिलने वाली है। सब मिलाकर के बहुत सारे सेक्टर्स सितंबर 2024 में मालामाल होंगे, संतुष्ट होंगे, उनका कामकाज फैलेगा या उनको इनकम से यहाँ पर संतुष्टि मिलेगी, उनको प्रशंसा होगी या ये बोल सकते हैं उनको एक प्रकार से एक स्ट्रेंथ मिलेगी कि उनकी जो भी आकांक्षाएं थी, जो इच्छाएं थी, वो यहाँ पर पूरी हो रही है। आइए अब बात करें आपके इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है और इस भाव के अधिपति भी शनि है और आपकी राशि के अधिपति भी शनि है, तो कोई भी ग्रह अपने आप को डैमेज नहीं करता है, अपने पाँव पर कुल्हाड़ी नहीं मारता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो लोगों का काम कंस्ट्रक्शन का काम है उन्हें स्टॉक करना चाहिए सरियों, टीएमटी सरियों का, सीमेंट का, फैब्रिकेशन से संबंधित किसी चीज़ का। और आप में से वे लोग जो कोई न कोई ढंग से शेयर बाजार के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उन लोगों को metal sector, medicine sector, pharma sector या केमिकल से संबंधित या ऑटोमोबाइल सेक्टर, पेट्रोलियम प्रोडक्ट या एनी टाइप ऑफ मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित कोई भी शेयर मिल जाए उस पर इन्वेस्टमेंट करना बहुत बेहतरीन रहेगा। और साथ ही साथ पेट्रोलियम प्रोडक्ट के मामले में स्थितियां बहुत ही ज़्यादा बेटर होने वाली है जो आने वाले समय में। तो ऐसी स्थिति में आप हर हालत में इन्वेस्टमेंट से फ़ायदे में रहेंगे।
आइए अब बात करें आपके सुख की, परिवार के सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से सुख भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सितंबर 2024 में शनि की साढ़े के लास्ट स्टेज और शनि की नीच भाव पर दृष्टि, ये आपके परिवार से मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न करेगी या कुछ न कुछ स्ट्रेस देने का काम करेगी। घर महाभारत का मैदान हो सकता है और उसमें भी लोग अपनी अपनी चीज़ों के लिए फाइट कर सकते हैं, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। उस मामले में मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि इस समय को, जो कि नेगेटिव टाइम पीरियड है, 29 मार्च 2025 तक अपने आप को संभालें, कंट्रोल करें। माता पिता के साथ में, पेरेंट्स के साथ में आपका मतभेद उभर करके सामने आ सकते हैं। जो आपके परिवार के सदस्य हैं उनकी दवाई पर ज़्यादा खर्च हो सकता है या उनकी आवश्यकताओं पर एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में भी फाइनेंशियली आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। जो घर सदस्यों का सहयोग चाहिए वो शायद नहीं मिल पाएगा, उल्टा वे लोग आपसे ही अपना इलाज करवा करके आपकी ही नेगेटिविटी करेंगे, आप बदनामी करेंगे या आपके बारे में भला बुरा बोलेंगे। वो स्थिति संभव है और वो स्थिति परिवार में हमेशा देखने को मिलती है कि जो जितना ज़्यादा अच्छा करता है उसको उतने ही ज़्यादा साइडलाइन किया जाता है या जब उसका वक्त आता है तब उससे सपोर्ट नहीं मिलता है। आइए अब बात करें आपकी शिक्षा के सुख की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से शिक्षा के बारे में, संतान के बारे में विश्लेषण किया जाता है और राशि से फिफ्थ हाउस के अधिपति शुक्र हैं जो इस समय भाग्य भाव में है और आने वाली 18 सितंबर को शुक्र राशि से दसम भाव में आ जाएंगे या पंचमा पुरुष में से एक मालव्य योग का निर्माण हो जाएगा और वो बहुत बेहतरीन होगा। और यूँ भी शुक्र आपकी राशि कुंडली के लिए की प्लेनेट है, मुख्य ग्रह है। तो ऐसी स्थिति में जब बृहस्पति राशि से फिफ्थ हाउस में विराजमान है और बृहस्पति को ज्ञान के लिए, संतान के लिए कारक कहा जाता है, वो स्थितियों का फायदा आपको मिलेगा। वे स्टूडेंट जो एनी टाइप ऑफ डिजाइनिंग से संबंध रखते हैं, मास मीडिया से संबंध रखते हैं, फैशन से संबंधित कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, डिज़ाइनिंग से संबंधित कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, एनिमेशन से संबंधित स्टडीज़ कर रहे हैं और या फिर जो आयुर्वेद से संबंधित स्टडीज़ कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी सितंबर 2024 बहुत ज़्यादा अच्छा है ग्रास्पिंग के लिए, नॉलेज के लिए, अपने आप को यहाँ पर इम्प्रूव करने के लिए। साथ ही साथ जो स्टूडेंट फाइनेंस का आता है, कॉमर्स सब्जेक्ट लेकर के फाइनेंस में मास्टरी कर रहे हैं या इकोनॉमिक्स के अंदर स्टडीज़ कर रहे हैं, स्पिरिचुअल लाइन के अंदर कोई कोर्स कर रहे हैं या फिर वे लोग जो लिटरेचर से संबंधित कोई न कोई कोर्स कर रहे हैं उन लोगों के लिए, या फिर वे लोग जो टीचर से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं, अर्थात होने वाले टीचर्स हैं या प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, इस मामले में ये समय आपको सपोर्ट करने वाला है। ये स्थितियाँ आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखदायक है, लाभदायक है। तो यहाँ पर शुक्र से संबंधित, बृहस्पति से संबंधित कोई भी कोर्स आप कर रहे हैं, ये स्थितियाँ आपके लिए बहुत बेहतरीन है। और सबसे सुखद स्थिति, यदि कोई एग्ज़ाम है September में, या को, कोई न कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम है, कोई इंटरव्यू है, कोई डिबेट है, या कोई एंट्रेंस टेस्ट में हिस्सा लेना है, तो उसमें स्थितियाँ आपके लिए बहुत पॉजिटिव होने वाली है। तो आइए अब बात करें संतान सुख की। संतान सुख के लिए भी राशि से फिफ्थ हाउस से ही विश्लेषण किया जाता है। संतान का कारक भी बृहस्पति है, तो ऐसी स्थिति में संतान के मामले में आप यहाँ पर भाग्यशाली साबित होंगे, क्योंकि संतान से संतान भाव पर भी बृहस्पति की शुभ दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में जो दंपति संतान प्राप्ति की कामना कर रहे थे उनको खुशखबरी मिल सकती है। संतान की संतान प्राप्ति की भी यहाँ पर संभावना है। संतान से संबंधित जो भी काम आपके हाथ में है वो काम सफल होंगे, चाहे वो कोई न कोई आपको एडमिशन दिलाना हो या उनको किसी और सिटीज़ में कोई फ्लैट खरीद करके देना है या किराए पर देना है या उनके लिए व्यवस्था करनी है, उस मामलों में आप स्थितियों का भली प्रकार निर्माण करेंगे या ये बोल सकते हैं उसमें आप कामयाब हो जाएंगे। संतान से संबंधित स्थितियां यहाँ पर बहुत पॉजिटिव है। यदि आपकी संतान कोई न कोई बिजनेस में इन्वॉल्व है तो उनका यहाँ पर फाइनेंशियली ग्रोथ बढ़ेगी, संतुष्टि होगी, और जो संतान जॉब ढूंढ रही है या उनको भी कोई न कोई जॉब मिलने के योग है। अतः सब मिला करके संतान से संबंधित शुभ सूचनाएं, शुभ इंफॉर्मेशन मिलने से भी आप बहुत ज़्यादा गौरवान्वित होंगे, बहुत अधिक प्रसन्न होंगे। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की, शत्रुओं की, विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है। आप में से वे लोग जो बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं या जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, जो हार्ट के पेशेंट ऑलरेडी हैं या जिनकी एज लगभग 45 से 50 है, उन लोगों को सितंबर 2024 में अपनी हेल्थ के प्रति ज़्यादा सावधान रहना है। अपने हार्ट से संबंधित जो भी स्ट्रेस है वो स्ट्रेस आपको नहीं रखना है, या अपने कोलेस्ट्रॉल को एक कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतरीन रहेगा, शुभ रहेगा। और जो डॉक्टर ने आपको ट्रीटमेंट दिया है कि जो आपको एसओएस की गोली है, अपनी लाइफ को बचाने के लिए जो मेडिसिन होती है वो हमेशा साथ में लेकर के घूमना है, चाहे आप सिर्फ आसपास ही कहीं जा रहे हो तब भी। सेकंड, वे लोग जो स्पोर्ट्स में हैं या डिफेंस में हैं या कोई जोखिम वाले कामकाज करते हैं, या उन लोगों को कोई न कोई कोई चोट लग सकती है, दुर्घटना हो सकती है या फिर ब्लड लॉस हो सकता है, उस पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। मंगल एंग्जाइटी देता है, आवेश देता है, क्रोध देता है, तो ब्लड इन्फेक्शन से संबंधित प्रॉब्लम भी देता है। स्पेशली मांस से संबंधित प्रॉब्लम जो होती है, मांस फटने से संबंधित प्रॉब्लम होती है, क्रैम्प से संबंधित प्रॉब्लम होती है, ब्लड से संबंधित प्रॉब्लम होती है उसमें, और स्पेशली जो हिप्स जॉइंट है वो सबसे ज़्यादा मंगल ही डैमेज करता है, उस पर आपको ध्यान देना है। ये जो सीजन है, बारिश का सीजन या बारिश के बाद का सीजन है, उसमें फिसलन बहुत अधिक रहती है, वो आपको सावधान रहना है, केयर करके चलना है, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतरीन रहेगा या बहुत सेफ रहेगा। तो आइए अब बात करें आपके शत्रुओं के विरोधियों की। सितंबर 2024 में आप अपना आवेश क्रोध संभाल कर रखें, अन्यथा लड़ाई झगड़ा हो सकता है, वाद विवाद हो सकता है या हाथापाई हो सकती है और उसमें चोट आपको ही लग सकती है, या फिर कोई ऐसे अंग पर चोट लग जाए जिसको संभालना या जिसको मैनेज करना मुश्किल होता है। कई बार आंखों पर चोट लग जाती है तो फिर रोशनी के अंदर कमी आ जाती है, या खेल खेल में भी कई बार जो चोट लगती है वो आंखों पर चोट लग जाती है। सबसे सेंसिटिव एरिया आँख है, और या ये बोल सकते हैं कान के पीछे वाला हिस्सा है, वहाँ पर चोट लग जाए तो बहुत ज़्यादा गंभीरता आ जाती है चोट में। उसको लेकर के बहुत सावधान रहना है और कोई भी ऐसी स्थिति जो आवेश और क्रोध में रिवेंज लेने वाली स्थिति पैदा नहीं करनी है, क्योंकि आप अगर एक आदमी बलशाली है तो सामने वाला चार आदमियों को भी ला सकता है। तो ऐसी स्थिति में हीरो बनना कभी-कभी दुखदाई हो जाता है, उस स्थिति से बचने की आवश्यकता है। और कोई भी मारपीट में, चोट में यदि आपके खिलाफ कोई एक्शन ले लिया गया, किसी ने कंप्लेंट कर दी, तो फिर आपको पुलिस स्टेशन के या कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने पड़ेंगे, वो अलग है। आइए अब बात करें आपके गृह सुख की, दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव के स्वामी चंद्रमा है और उस पर राहु की दृष्टि है और सप्तम भाव में बुध विराजमान है। वो बुध आपकी कुंडली में रोग भाव के अधिपति है, भाग्य के अधिपति भी है। बुध और चंद्रमा का जब भी संबंध होता है या बुध कर्क राशि में आ जाते हैं या चंद्रमा के साथ में स्थित हो जाते हैं, उस स्थिति को मेंटली टॉर्चर वाली स्थिति कहा जाता है। तो सितंबर में आप दाम्पत्य सुख में मन से दुखी रहेंगे, मेंटली टॉर्चर रहेंगे, और या ये बोला जाता है कि कोई न कोई व्यर्थ में ही विवाद पैदा करने की कोशिश करेगा, दुख देने की कोशिश करेगा, अपमानित करने की कोशिश करेगा। सप्तम भाव के दोनों और पापी ग्रह होने से पाप कर्तरी योग बनता है, वो भी आपको दुखी ही करता है। तो, तो ऐसी स्थिति में 4 सितंबर को जब बुध अगली राशि में चले जाएंगे तो ये स्थिति जो मेंटल टॉर्चर देने वाली स्थिति है, दुखदायी स्थिति है, उससे कुछ राहत मिलेगी। लेकिन राहु की दृष्टि के कारण आपको कुछ साजिशों का सामना तो करना ही पड़ेगा। वो साजिशें चाहे घर वाले करें, फ्रेंड सर्कल करे, या कोई न कोई जानबूझ करके आपको दुखी करने के लिए भी कुछ न कुछ कुछ ऐसी चीज़ें कर सकता है जिससे आपका जीवन नेगेटिव बन जाए या आपके ऊपर एक प्रकार से वहम स्थित हो जाए। उससे आपको बचने की आवश्यकता है या ऐसे लोगों से दूरी बनाए रखें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। जिन लोगों की विवाह की बातें चल रही है वो विवाह की बातें हवा में ही लटकती रहेगी, फाइनल स्टेज सितंबर में नहीं देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ जिन लोगों के नया नया विवाह हुआ है वो इस कंडीशन को बहुत बेहतरीन ढंग से डेवलप, बहुत बेहतरीन ढंग से मेंटेन करें, मैनेज करें, क्योंकि स्टार्टिंग में लड़ाई झगड़ा अगर हो गया, स्टार्टिंग में एक दूसरे को समझने में अगर मान लो कमी हो गई तो वो स्थिति हमेशा यादगार बन जाती है, क्योंकि ये स्टार्टिंग का टाइम पीरियड मेमोरीज बनाता है और इस मेमोरीज में नेगेटिविटी आते ही फिर मन खराब हो जाता है और हमेशा के लिए स्थितियाँ बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाती है, सोच समझ विकसित हो जाती है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनके जीवन में कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या वे लोग जो कोई न कोई प्रेम प्रसंगों में, रिलेशनशिप में, तो उनके लिए राशि से फिफ्थ हाउस से विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव और शुक्र की इंपॉर्टेंस भी रहती है। तो सप्तम भाव की स्थिति मैंने आपको जस्ट दाम्पत्य सुख में बतलाई है, वो स्थिति शुभ नहीं है। शुक्र जो कि राशि से फिफ्थ हाउस का स्वामी है, वो शुक्र भी नीच राशि में है। तो ऐसी स्थिति में स्नेह, अपनत्व या ये बोल सकते हैं फ्रेंडशिप में आपको कुछ न कुछ दूरी या कमी का एहसास होगा, या ये बोल सकते हैं रूखापन आपको मिलेगा। एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं या डिमांडिंग ज़्यादा हो सकते हैं और इसी स्थिति में आपको बहुत कंट्रोल भरा व्यवहार रखना पड़ेगा, नियंत्रित व्यवहार रखना पड़ेगा, अन्यथा फिर वो स्थितियां खराब हो सकती है। लेकिन राशि से फिफ्थ हाउस में बृहस्पति रहने तक या बृहस्पति के होने से स्थितियां बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं होगी, रिश्ता टूटेगा नहीं। लेकिन शनि की साढ़े में आपको बहुत सावधान होकर के फ्रेंडशिप को मेंटेन करना है या मैनेज करना है, ये ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करें हाउसवाइफ की अर्थात गृहिणियों की। सितंबर 2024 में आप अपने परिवार के लोगों से, जो जॉइंट फैमिली रहते हैं उनसे, या फिर आप अपने बच्चों से, या फिर आप अपने जीवन साथी से कोई बात को लेकर के बहसबाजी में ज़्यादा व्यस्त होंगे, या फिर ऐसी स्थिति बन जाएगी कि आपको जवाब देना ही पड़ेगा। संतान से कोई बात को लेकर के मतभेद हो सकते हैं, दाम्पत्य सुख में स्थितियां ठीक नहीं रहेंगी, अर्थात दाम्पत्य सुख में भी आपको कुछ न कुछ नेगेटिविटी का सामना करना पड़ेगा। जो इमोशंस होंगे वो इमोशंस फुलफिल नहीं हो पाएंगे, या आपके जितने भी प्रयास करने पर भी आपको वाइस वर्सा रिजल्ट नहीं मिलेगा, सम्मान नहीं मिलेगा, उल्टा आप में से कोई न कोई कमी ही निकाल करके बतलाई जाएगी। तो ऐसी स्थिति में अपने आप को भी कंट्रोल करें और अपने परिवार को भी संभालने की स्थिति या जिम्मेदारी आप पर ही है, क्योंकि गृहिणियाँ सबसे ज़्यादा सब मीडिएटर का काम करती है, चाहे वो संतान और उनके पिता के बीच में कोई भी दूरी है उसमें भी जो जीवन साथी होता है, मतलब जो भी घर की स्त्री होती है वही बिचौलिया का काम करती है, वही मीडिएटर का काम करती है, दोनों ही पक्षों को संभालती है। और चाहे सास ससुर हो या पति हो, उन दोनों के बीच में भी सेतु बनने का काम हमेशा स्त्री ही करती है। उसको मेंटेन करने का प्रतिभा ज़्यादा होती है या उसमें हमेशा जन्मजात का गुण होता है। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। राशि से टेंथ हाउस से या प्रोफेशन भाव से, कर्म भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। इस भाव के अधिपति शुक्र हैं जो भाग्य भाव में स्थित हैं। तो सिंपल स्थिति में देखा जाए तो भाग्य का सपोर्ट आपको मिलेगा। आपकी राशि का की प्लेनेट शुक्र है और शुक्र जहाँ पर स्थित है वहाँ पर मंगल, बृहस्पति और राहु का दृष्टि होने से भी शुक्र को बल मिलेगा। और राशि से दसम भाव में 18 सितंबर को शुक्र प्रवेश जब करेंगे तो पंच महापुरुष में से एक योग मालव्य योग का निर्माण हो जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा बलवान है। तो ऐसी स्थिति में सितंबर माह आपके कैरियर के लिए, जॉब के लिए, आपके प्रोफेशन के लिए बहुत शानदार है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, अनएक्सपेक्टेड गेन की स्थिति है। वे लोग जो फैशन एंड कॉस्मेटिक सेक्टर से जुड़े हुए हैं, वो चाहे आप ब्यूटी पार्लर का काम करते हैं, चाहे सैलून का काम करते हैं, और चाहे आप ड्रेसअप का काम करते हैं, और चाहे आप कोई न कोई ढंग से डिज़ाइनिंग का कामकाज करते हैं, आपके लिए यहाँ पर संभावनाएं बहुत बलवान है, बहुत पॉजिटिव है। Event and entertainment, media, electronics, gems and jewellery, artificial jewellery, handicraft, antique, show business, इससे जुड़े हुए लोग भी यहाँ पर सर्वाइव बहुत अच्छे ढंग से करेंगे या उनको काम बहुत मिलेगा और बहुत बेहतरीन लेवल का काम मिलने से आपका भी स्टेटस इम्प्रूव होगा। वे लोग जो एमएनसी से जुड़े हुए हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े हुए हैं, या फिर टोबैको और लीकर इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, वे लोग भी यहाँ पर बहुत अच्छे ढंग से एक्सपेंशन करेंगे, उनका कामकाज भी स्पीडली इम्प्रूव करेगा। फाइनेंस या बेकरी से संबंधित कामकाज करने वाले, बैंकिंग सेक्टर से संबंधित कामकाज करने वाले लोगों के लिए भी सितंबर 2024 बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो भी आप एफर्ट करना चाहते हैं, जो भी आप स्टेप लेंगे, वो स्टेप आपका सही होगा। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए हैं, लैंड एंड बिल्डिंग से जुड़े हुए हैं, बिल्डिंग मेटेरियल या कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए लोग हैं, होटल रेस्टोरेंट का कामकाज करने वाले लोग हैं, उनके लिए भी यहाँ पर संभावनाएं बहुत ज़्यादा बेटर है। राजनीति क्षेत्र में यदि आप हैं तो 18 सितंबर के बाद में कोई न कोई नई जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। और जो लोग जो एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं, चाहे आप टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, या अपनी खुद की स्कूल कॉलेज चलाने वाले लोग हैं, ऑनलाइन क्लासेज चलाने वाले लोग हैं, या कैरियर पॉइंट चलाने वाले लोग हैं, आपके लिए यहाँ पर संभावनाएं बहुत शानदार बन रही है। आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, डेयरिंग बढ़ेगी और साथ ही साथ फैसले लेने की आप में ताकत आएगी। जो जो निर्णय आप सोचते सोचते बहुत लंबे समय के बाद लेते थे, सितंबर में वो डिसीजन पावर आपकी अचानक से विकसित हो जाएगी और आप बड़े बड़े फैसले ले पाएंगे। आइए अब बात करें मासिक राशिफल सितंबर 2024 के उपायों के बारे में। मंगल का उपाय करने की आपको आवश्यकता है, क्योंकि मंगल सुख भाव के अधिपति, लाभ भाव के अधिपति होकर के सिक्स्थ हाउस में है। सिक्स्थ हाउस में मंगल को यों कारक माना जाता है, लेकिन शत्रु राशि में होने से या मंगल के उपाय करने से काफ़ी ज़्यादा आप स्थितियों को नियंत्रित कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो मंगल के उपाय के लिए आपको नित्य बजरंग बाण या हनुमान चालीसा का पाठ करना है। आसपास को हनुमान मंदिर हो, वहाँ सिंदूर का चोला चढ़ाना है और हर मंगलवार को, ट्यूसडे को आप हो सके तो लाल वस्तुओं का, लाल फलों का दान करें या आसपास किसी मंदिर में भेंट कर सकते हैं।
शनि की साढ़े का लास्ट फेज, थर्ड फेज आपको चल रहा है। 29 मार्च 2025 तक शनि के उपाय आपको नियमित करने हैं। शनि स्तोत्र का पाठ करें। दशरथ रचित शनि स्तोत्र सबसे ज़्यादा शुभ माना गया है या सबसे ज़्यादा बेस्ट माना गया है। और या फिर आप ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनि नमः इस बीज मंत्र का जाप करें और हर शनिवार को काले रंग की वस्तुओं का दान दें। जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं उन्हें खाने पीने की सामग्री प्रदान करें या कोई अगर बीमार है उसे आप दवाई दिलवा सकते हैं, वो करवा सकते हैं। और या फिर जो आश्रम है, मतलब जो एपिलेप्सी का आश्रम होता है या कोड़ियों का आश्रम होता है, वहाँ पर उनको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो आप प्रदान कर सकते हैं। रत्नों के बारे में बात करें तो आपकी राशि के फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस अर्थात जो तीन त्रिकोण हैं उनके रत्नों को धारण करना हमेशा से शुभ माना गया है और इसे ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहते हैं। तो आप भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट में हीरा, पन्ना, नीलम रत्न या उपरत्न धारण कर सकते हैं, ये आपके लिए शुभ रहेगा। और जो अपनी राशि कुंडली के लक्ष्मी योगों को, धन योगों को बलवान बनाना चाहते हैं, उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, उन लोगों को मकर राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहिए। तो ये था मासिक राशिफल सितंबर 2024। आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने यह राशिफल आपको बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि कुंडली आपकी अपनी है और आपकी अपनी डिटेल से ही बनती है। लेकिन यदि जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, तो अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहिए, समय समय पर करवाना चाहिए। लेकिन अपने आप को ज्योतिषी कभी नहीं बनाए, या फिर आप खुद कोई मैगजीन पढ़ करके, कोई बुक पढ़ करके, या कोई भी ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेकर के जो आपको मालूम नहीं है कि कौन आपको सलाह दे रहा है, उनसे सलाह लेकर के अपना पैसा बर्बाद मत कीजिए, या फिर व्यर्थ के अंधविश्वास में आकर के भी अपना पैसा मत खर्च करिए। ज्योतिष टोटकों की तरह नहीं है कि कुछ भी लिख देने से, पाँव पर कुछ लिख देने से, जूते में कुछ लिख देने से या चार चावल फेंक देने से आपकी समस्या हल हो जाएगी। आपकी समस्या एफर्ट करने से ही हल होगी और वैदिक उपाय हमेशा आपको राहत प्रदान करेंगे, जो कि सैकड़ों वर्षों से चल रहे हैं, जो ग्रंथों में मौजूद है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि एक सही परामर्श आपका जीवन बदल सकता है और आने वाला समय यदि अच्छा है तो आप उत्साह के साथ में कामकाज करें, ज़्यादा फायदा होगा। और आने वाला समय यदि नेगेटिव है तो फिर उस उससे बचने का काम करें, सेफ हो जाएं, तो जितना नुकसान बचाएंगे उतना आपका ही फ़ायदा होगा। तो आपको जब भी जिज्ञासा हो अपनी कुंडली विश्लेषण की स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट फिक्स करना है या व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज ड्रॉप करना है। हमारे टीम मेंबर्स आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे। जितनी भी आपकी समस्या है उस पर बातचीत कर सकते हैं, जो जिज्ञासा है वो पूछ सकते हैं। जो भी आपके अंदर एक प्रकार से कुछ कुंठाएँ हैं या कुछ भी आपको निर्णय लेने के लिए सपोर्ट चाहिए वो हम देने के लिए तैयार हैं। आप और मैं ही बात करेंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा। ऐसी स्थिति में आप अपने पर्सनल से पर्सनल प्रॉब्लम भी डिस्कस कर सकते हैं और उसके लिए चाहे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे बात करना चाहें या फिर आप चाहें तो अपने मोबाइल से टेलीफोन कंसल्टेंसी के थ्रू बात कर सकते हैं। कोई भी स्थिति हो, आपको अपॉइंटमेंट फिक्स करना है या आप चाहें तो फेस टू फेस मिल सकते हैं, जहाँ जहाँ भी एपिसोड, जहाँ जहाँ भी शेड्यूल बनते हैं, जिस सिटी में भी शेड्यूल बनते हैं। तो आप कोई भी कंट्री में रहते हो, कोई भी शहर में रहते हो, निसंकोच आप अपॉइंटमेंट फिक्स करके बातचीत कर सकते हैं और जो भी उपाय होंगे वो लिखित में आप तक पहुंचेंगे, चाहे व्हाट्सएप पर और चाहे आपको ईमेल के माध्यम से मिले। सिर्फ यही ध्यान रखना है कि अपने आप को अंधविश्वास के हवाले नहीं करना है। ज्योतिष हमेशा गणनाओं पर जो आधारित है और जो भी बातचीत करें वो बातचीत को रिकॉर्ड करें, संभाल के रखें। ऐसे ही हवाई बातचीत नहीं करें कि आप किससे बातचीत कर रहे हैं आपको ध्यान नहीं है, या अपने आसपास रहने वाले किसी भी व्यक्ति से आपने पूछ लिया, उपाय कर लिया, या आपने रत्न पहन लिए। रत्न बहुत महंगे होते हैं और रत्न धारण करने से पहले उपरत्न धारण करें तो ज़्यादा सही होगा, आपके पैसे का नुकसान नहीं होगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।